Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे global aviation safety ranking 2022 के बारे में। ये रैंकिंग हाल ही में जारी की गई है। अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन द्वारा हाल ही में जारी global aviation safety ranking में भारत टॉप 50 देशों में शामिल हो गया है। भारत ने जारी इस रैंकिंग में 48th rank हासिल की है। इसके बारे में जानकारी नागरिक उड्डयन महानिदेशालय द्वारा दी गई है। अगर टॉप रैंकिंग की बात करें तो इस रैंकिंग में सिंगापुर टॉप पर है, उसके बाद यूएई और दक्षिण कोरिया क्रमशः दूसरे और तीसरे स्थान पर है। भारत इस रैंकिंग में चार साल पहले 102वें स्थान पर था, जिसके हिसाब से यह भारत का अब तक का सबसे अच्छा प्रदर्शन माना जा रहा है। अब हम बात करेंगे इस रैंकिंग की मुख्य बातों के बारे में। अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन के तहत universal safety oversight audit programme सतत निगरानी दृष्टिकोण एक ICAO समन्वित सत्यापन मिशन का आयोजन 9 से 16 नवंबर 2022 के मध्य किया गया था। भारत ने इस रैंकिंग में चीन से बेहतर प्रदर्शन किया है, जो ऑडिट में 49th rank पर है। इजराइल को इसमें 50वां स्थान दिया गया है, वहीं turkey को 54th rank हासिल हुई है। इस सेफ्टी रैंकिंग में भारतीय विमानन सुरक्षा को 85.49% का हाई इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन स्कोर दिया गया है, जिसकी मदद से भारत रैंकिंग में 48th rank पर आया है। भारत ने वर्ष 2018 में 69.95% स्कोर के साथ 102वां स्थान हासिल किया था। अगर हम इस रैंकिंग के महत्व की बात करें तो global aviation safety ranking में भारत का टॉप 50 में शामिल होना इस बात की पुष्टि करता है कि भारत में अपनी हवाई यात्रा सुरक्षा में काफ़ी सुधार किया है। भारत की अच्छी रैंकिंग का लाभ भारतीय विमानन कंपनियों को भी होगा, जिसकी मदद से विदेशी बाजारों में तेजी से विस्तार करने में मदद मिलेगी। ICAO global aviation safety plan की अगर बात करें तो global aviation safety प्लान के माध्यम से ICAO विमानन सुरक्षा में निरंतर सुधार के लिए एक वैश्विक रणनीति पेश करता है। इस प्लान का उद्देश्य विमानन सुरक्षा रणनीति के विकास को निर्देशित करके हवाई यात्रा जोखिमों को लगातार कम करना है। इसकी मदद से विभिन्न देशों के सुरक्षा कार्यक्रम के इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन को बढ़ावा देना भी इसका उद्देश्य है, जिसमें उस देश की सुरक्षा निरीक्षण प्रणाली, सुरक्षा प्रबंधन के लिए जोखिम आधारित दृष्टिकोण आदि शामिल है।
अब हम बात करेंगे ICAO यानी कि अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन के बारे में। यह संगठन यूएन की एक विशेष एजेंसी है जो अंतर्राष्ट्रीय हवाई नेविगेशन के सिद्धांतों और तकनीकों का समन्वय करती है। यह ऑर्गेनाइजेशन सुरक्षित और व्यवस्थित नेविगेशन विकास सुनिश्चित करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय हवाई परिवहन की योजना और विकास को बढ़ावा देती है। इसकी स्थापना 7 दिसंबर 1944 में की गई थी और इसका मुख्यालय मॉन्ट्रियल, कनाडा में स्थित है। इसके साथ ही हमारा आज का ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.